निपुण भारत का सपना, सभी बच्चे समझें भाषा और गणना। नमस्कार, स्वागत है आपका Sansad TV में। मैं हूं आपके साथ अमृता चौरसिया। नया भारत नए सपने, नई सोच और नए अप्रोच के साथ आगे बढ़ रहा है। जब हम साल दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित भारत के अपने लक्ष्य के साथ आगे बढ़ रहे हैं, तो 21वीं सदी के भारत की अलग आकांक्षाएं हैं। आधुनिक दुनिया की ज़रूरतों में शिक्षा और रोजगार को बढ़ावा देने वाली एक सकारात्मक और समग्र नीति की ज़रूरत को महसूस किया गया। भारत के 26 करोड़ बच्चे इस देश की ताकत हैं। इनमें से 18 करोड़ बच्चे प्राथमिक कक्षा में से हैं। कार्यस्थल पर आगे बढ़ने के लिए इन बच्चों को 21वीं सदी के कौशल से लैस करने की आवश्यकता है और हमारे बच्चों के लिए इस कौशल को प्राप्त करने की यात्रा पढ़ने, लिखने और बुनियादी अंकगणित को समझने से विकसित होगी। इस आवश्यकता को पहचानते हुए भारत सरकार ने 5 जुलाई 2021 में निपुण भारत मिशन शुरू किया। आज अपने खास मेहमानों से इस मिशन की ज़रूरत, इसके उद्देश्य और पिछले तीन सालों में इसकी उपलब्धियों पर विस्तार से बातचीत करेंगे। पैनल में मेरे साथ दो बेहद खास मेहमान मौजूद हैं स्टूडियो में। अर्चना शर्मा अवस्थी जी हैं, आप जॉइंट सेक्रेटरी हैं Department of School Education and Literacy, Ministry of Education, Government of India. बहुत स्वागत है Sansad TV में मैम आपका। साथ ही दूसरी मेहमान हैं ममता शेखर, आप प्रिंसिपल हैं केंद्रीय विद्यालय आर के पुरम, नई दिल्ली। आप दोनों का स्वागत। और चर्चा से पहले आपको निपुण भारत मिशन का एंथम वीडियो दिखाना चाहेंगे जो इस मिशन की कहानी को कहता है। आइए देखिए।
ना अटकेंगे ना भटकेंगे, पढ़ने लिखने में हम तेज रहेंगे। हल होंगे सवाल अब भाषा गणित के, रास्ते बिल्कुल आसान लगेंगे। क ख गया हो ए बी सी, सीखने का एक जुनून रहेगा। होगी ये भारत की सदी।
शिक्षा से ना कोई दूर रहेगा, अब हर बच्चा निपुण बनेगा, अपना भारत देश बढ़ेगा, अब हर बच्चा निपुण बनेगा, अपना भारत देश बढ़ेगा। पढ़ा लिखा भारत में पूर्ण नया भारत, पढ़ा लिखा भारत नूतन निपुण भारत, शिक्षित परिपूर्ण भारत, नूतन निपुण भारत, विद्या संपन्ना इंडिया, निपुण सप्तमय इंडिया। निपुण भारत का सपना, सब बच्चे समझे भाषा और गणना।
2021 में जब इसे लॉन्च किया गया तो इसके पीछे की जो ज़रूरत थी वो क्या थी, मिशन क्या है, अगर आप आसान भाषा में हमारे दर्शकों को समझाएं।
आ, नमस्ते सभी दर्शकों को और आपको आ, भी। आ, यदि मैं आरंभ से शुरू करूं तो आ, जो एनईपी आई है, नेशनल Education पॉलिसी 2020, इसने पहली बार एक महत्वपूर्ण घटक के रूप में ये एक्नॉलेज किया है कि जो शिक्षा हमको कक्षा एक के पहले मिलती है, यानी कि तीन से छः साल की, वो भी उतना ही, बल्कि वो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि ये एक फाउंडेशन है जिस पे आगे की पूरी पढ़ाई लिखाई निर्भर है। वो बच्चा जो कक्षा पहली के पहली तक का ज्ञान है वो यदि नहीं ले पाता है तो वो आगे का ज्ञान एसिमुलेट करने की स्थिति में नहीं होता है। सो इसी चीज़ को ध्यान रखते हुए एनईपी के पैरा 2.2 में सरकार ने निपुण भारत मिशन की नींव डाली है कि एक मिशन की तरह इसको लिया जाएगा कि कक्षा दो तक हर बच्चा अंकगणित में और पढ़ने लिखने में, साथ में सोशो इमोशनल Learning, इस चीज़ में प्रोफिशिएंट होके कक्षा तीन तक जाए।
जी जी, निपुण भारत मिशन को अचीव करना और शुरुआत के इस दौर में जब बचपन होता है उसमें इस मिशन की इम्पोर्टेंस को आप कैसे देखती हैं?
सबसे पहले तो अर्ली Education सबसे इम्पोर्टेंट होता है बच्चों की Learning को अगर हम देखें तो।
जी।
और पूरा जो हमारा अर्ली Education है that is actually the fundamental of fundamental fundamental to the success of NIPUN Bharat mission.
हम्म।
बच्चों की जो फाउंडेशनल जो Learning है बच्चों की वो बहुत मजबूत होती है।
हम्म।
इसके लिए हमें बच्चों के वो जो आ, सबसे जो टाइम होता है जब बच्चे ग्रो करते हैं, सबसे ज़्यादा उनकी मेटाकॉग्निटिव डेवलपमेंट होती है या उनका स्कीमा बन रहा होता है, उस समय बहुत ज़रूरी होता है कि इन बच्चों को हम एक्सपोज करें ऐसे एटमॉस्फेयर में जहां Learning हो, समझें, एक्सपोज हों और जो जो चीज़ें स्किल चाहिए, रिक्विजिट हो Learning की, वो अक्वायर कर सकें।
जी। जी।
सो, एक तो फाउंडेशनल लिटरेसी की, फाउंडेशनल डेवलपमेंट की हम बात कर रहे हैं, कॉग्निटिव स्किल की भी बहुत हद तक हमें यहाँ पर हेल्प मिल जाती है। बच्चों का ग्रो होता है, डेवलपमेंट होती है, तो वहाँ पे बच्चों में कॉग्निटिव डेवलपमेंट भी होती है।
हम्म।
और अ, अ, अगर हम बात करें तो जितनी भी क्रिएटिविटी तक पहुंचने के लिए ये पड़ाव को पार करना बहुत ज़रूरी है बच्चों के लिए।
जी।
फिर लैंग्वेज और कम्युनिकेशन, जैसा अभी आपने कहा ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी स्किल्स की बात कर रहे हैं हम, चाहे हम कम्युनिकेशन, कोलैबोरेशन की बात करें, ग्रोथ माइंडसेट की बात करें या प्रॉब्लम सॉल्विंग, किसी भी तरह के नज़रिए की हम बात करें जो बच्चों को आज के डेट में ज़रूरत है, आइडियाज़ की ज़रूरत है, वो तभी आएगी जब बच्चों में अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी, कॉम्प्रिहेंशन डेवलप होगा। तो उसके लिए अर्ली Education बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मोस्टली हमारे पास पहले क्या होता था, फर्स्ट जनरेशन लर्नर्स आते थे, तो हमें उनको, और काफ़ी हेट्रोजेनस मिक्सचर होता था क्लास में, कुछ फर्स्ट जनरेशन लर्नर्स हैं, कुछ जो हैं पहले तीन साल की पढ़ाई करके आते थे, तो उन सब में एक बैलेंस बनाना भी एक चैलेंज होता था हमारे टीचर्स के लिए। तो उसके अलावा सोशल एंड इमोशनल डेवलपमेंट की मैम ने बात करी, ये भी बच्चों का बहुत हद तक हम कर पाते हैं जब अर्ली Education पर हम ध्यान देते हैं। और पेरेंटल इन्वॉल्वमेंट भी बहुत होता है, और हम देख रहे हैं as a as a educator, हमने एज एन एजुकेटर हमने ये चीज़ें देखी है कि किस तरह से आज का पेरेंट बहुत ज़्यादा अवेयर हो रहा है, चाहता है, चाहे वो एक गरीब तबके से आ रहा हो, इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास से हो, फिर भी वो चाहता है कि मेरा बच्चा करे और अवेयर है।
जी।
तो ये सारी चीज़ें, और सबसे बड़ी बात है लॉन्ग टर्म बेनिफिट इसके बहुत हैं, जो हम बहुत कम उम्र में बच्चों में दे देते हैं जो शिक्षा, वो जीवन पर्यंत बच्चे भूलते नहीं हैं।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो इस आधारभूत चीज़ को लेकर हम ये निपुण मिशन चला है जो बहुत ही इफ़ेक्टिव है और बहुत आने वाले वर्षों में इफ़ेक्टिव होने वाला है। और इसमें अर्ली Education टोटली अलाइन करता है, ई सी सी ई अलाइन करता है निपुण भारत मिशन के गोल्स और ऑब्जेक्टिव से।
जी, अगर मैं गोल्स की बात करूं, इसके उद्देश्यों की बात करूं, तो वो क्या हैं? आप किन चीज़ों को आधार बनाकर इस पूरे निपुण मिशन को तैयार किया गया?
हाँ, इसके लिए मैं ये कहना चाहूँगी कि अब इंटरनेशनली और रिसर्च से ये एस्टैब्लिश हो गया है कि एक बच्चे की 85 परसेंट जो मेंटल डेवलपमेंट होती है और सोशो इमोशनल डेवलपमेंट होती है वो छः वर्ष के पहले हो जाती है।
जी।
और अभी तक जो हमारी शिक्षा नीति थी उसमें जो टेन प्लस टू का स्ट्रक्चर होता था वो दस साल पहली से दसवीं कक्षा और ग्यारहवीं और बारहवीं होता था। उसमें पहली कक्षा के पहले यानी छः वर्ष से छोटे उम्र के बच्चों के लिए कोई फॉर्मल प्रावधान नहीं था।
हम्म।
तो ये सोचा गया कि जैसे कि हमारे प्रधानमंत्री जी ने भी कहा है कि one child has to first learn to read before he reads to learn, जिसका मतलब है कि यदि वो बच्चा ठीक से पढ़ नहीं सकता है तो वो आगे और शिक्षा बढ़ाने के लिए उसको पहले पढ़ना आना ज़रूरी।
हम्म। बिल्कुल।
तो इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ये पहली बार टेन प्लस टू को रिप्लेस किया गया है five plus three plus three plus four structure से, जिसमें जो पहला फाइव है वो है तीन साल का बाल वाटिका यानी कक्षा एक के पहले की शिक्षा और कक्षा एक और कक्षा दो।
हम्म।
तो जो कक्षा एक के पहले की है उसमें क्योंकि बच्चा काफ़ी छोटा होता है तो उसको हम लिखने और पढ़ने यानी पेन से लिखने का ये सब प्रावधान उसमें नहीं है।
हम्म।
A child is suppose to learn in a joyful atmosphere and through toy based pedagogy, जिस पे अब बहुत स्ट्रेस है निपुण भारत मिशन का कि तीन से छः वर्ष तक के बच्चे सिर्फ खिलौनों के माध्यम से और सरकमस्टेंशियल जैसे पेड़ पौधे या उनके आसपास एनवायरनमेंट में क्या है उसी से वो लोग सीखेंगे।
ji.
तो जैसे कि आपने गोल्स के बारे में पूछा, तो पहला गोल हमारा है कि देश का हर बच्चा बच्चे को एक्सेस हो प्री School Education के लिए पहली कक्षा में आने के पहले।
जी।
तो उसके लिए एक आंगनवाड़ी में पहले से ये तीन से छः के बच्चे जाते थे, ये 1975 से जो स्कीम चल रही है। और अब आप भी जानते होंगे कि प्राइवेट स्कूल्स की भरमार है जिसमें प्ले School या क्रैश के रूप में वो चल रहे हैं, लेकिन वो ठीक से जो पद्धति है पढ़ाने की या सिखाने की वो फॉलो नहीं कर रहे थे। तो उस सब के लिए भी निपुण भारत मिशन काम आएगा। दूसरा इसका गोल है कि टीचर्स को सही पेडागॉजी सिखाई जाए और उनके कैपेसिटी बिल्डिंग की जाए, ताकि ये एक स्पेशल उम्र है, तो इसके लिए जो नॉर्मल शिक्षक हैं जो दूसरी या आठवीं या दसवीं कक्षा को पढ़ा रहे हैं वो इन बच्चों को नहीं पढ़ा सकते, इनकी पद्धति अलग है पेडागॉजी। और तीसरा है कि पढ़ने लिखने का मटीरियल, टीचिंग Learning मटीरियल क्या हो, ये भी बड़ी रिसर्च के बाद में एनसीईआरटी द्वारा डेवलप किया गया है।
हम्म।
तो जैसे कि छोटे बच्चों के लिए जादुई पिटारा है, उस पिटारा में हमारे पास खिलौने, फ्लैश कार्ड्स, पपेट्स, पोस्टर्स, उस तरह की चीज़ें हैं जिससे बच्चे सीखते हैं और उसको 22 लैंग्वेजेस में बना लिया गया है।
जी।
हाँ, दूसरा ये जो मैं मिस कर गई थी कि छोटे बच्चों के लिए ये बहुत आवश्यक समझा गया है कि वो मदर टंग में सीखें, जो उनकी लोकल लैंग्वेज है, जो घर में बोली जा रही है वो भाषा, यदि बच्चा उसमें शुरुआत में पढ़ता है तो वो आगे जाके दूसरी लैंग्वेज में इजीली पढ़ सकता है।
जी।
तो हमारा पूरा फोकस है कि निपुण भारत मिशन में छोटे बच्चे अपनी लोकल लैंग्वेजेस में पढ़ें। तो ये 22 लैंग्वेजेस में ऑलरेडी पढ़ने लिखने की सब सामग्री को ट्रांसलेट कर दिया गया है। इसके अलावा ई जादुई पिटारा भी इंट्रोड्यूस किया गया है ताकि टीचर्स मोबाइल या टीवी के माध्यम से बच्चों तक वो सब शिक्षाएं ले जा सकें।
जी बिल्कुल। ममता जी, जैसा कि मैम ने भी कहा, प्रधानमंत्री की लाइनों को उन्होंने यहाँ पर रखा कि बच्चों को सीखकर पढ़ने से पहले पढ़कर सीखना बेहद ज़रूरी है। जो FLN की हम बात कर रहे हैं, आपने भी कहा कि बहुत ज़रूरी है इसका स्ट्रॉन्ग बेस होना। अगर ये वीक होता है तो बच्चों की इस Learning प्रोसेस पे कितना असर पड़ता है?
देखिए, अगर फाउंडेशन लिटरेसी और न्यूमरेसी बच्चे की वीक है, जब हम बात करते हैं फाउंडेशनल लिटरेसी की बात करते हैं, रीडिंग लिटरेसी की बात करते हैं या न्यूमरेसी की बात करते हैं, ये पूरा का पूरा कॉम्प्रिहेंसिव स्किल है एक इंडिविजुअल का, जो कि कहीं हद तक जो जितने सर्वे और रिसर्च हुए हैं हमने देखा है कि कहीं ना कहीं हमारे बच्चे जो फेल हो रहे हैं लेटर ऑन इन लाइफ में, जो एकेडमिक स्ट्रगल है बच्चों का, जिसकी वजह से बच्चे समझ नहीं पाते हैं, Learning गैप्स रह जाते हैं, ये कहीं ना कहीं इसलिए हो रहा है क्योंकि बच्चों में वो रीडिंग और न्यूमरेसी की स्किल डेवलप नहीं कराई हमने उस राइट एज में। उसके अलावा इंक्रीज ड्रॉप आउट केसेस बहुत हो रहे हैं। वन टू एट तक बच्चे पढ़ लेते हैं लेकिन उसके बाद कोप अप नहीं कर पाते हैं। जितना कॉम्प्लेक्स चीज़ें आती हैं वो बच्चे फिर दे स्टार्ट लैगिंग बिहाइंड और डरते हैं, एक फियर होता है फेलियर का, और फिर उसके बाद बच्चे इतने इनएक्टिव हो जाते हैं वो चैलेंज ले नहीं पाते हैं।
ठीक है। हम्म। जी।
तो ये एक चीज़ जो है हम कंसिस्टेंटली बच्चों में देखते हैं because of that, अगर FLN डेवलप नहीं करा पाए हम राइट एज में। उसके अलावा हम सब जानते हैं कि जितनी भी प्रोफेशंस में आप जाइए, जिस भी एम्प्लॉयमेंट में आप जाइए, लिमिटेड अपॉर्चुनिटीज़, करियर अपॉर्चुनिटीज़ हो जाती हैं अगर आपकी कम्युनिकेशन या कॉम्प्रिहेंसिव स्किल्स डेवलप नहीं है।
हम्म।
हम बात कर, हम सिर्फ अनएम्प्लॉयमेंट की बात नहीं कर रहे, हम अंडर एम्प्लॉयमेंट की भी बात कर रहे हैं।
जी।
बच्चा उस क्वालिटी तक पहुंच नहीं पाता जिस पोस्ट के लिए वो जाना चाहता है। उसके अलावा सोशल, और जब ये सारी चीज़ें कमज़ोरी बच्चा जब फील करता है तो खुद ब खुद सोशल और इमोशनल भी उस बच्चे में एक डिजेक्शन, एक डिसअपॉइंटमेंट आती है, जिसकी वजह से एंजाइटी और डिप्रेशन होता है बच्चों के बीच में बहुत ज़्यादा।
बिल्कुल। हम्म।
और इन अ वे इनइक्विटी और सोशल डिवाइड भी बढ़ता है हमारा। जब हम नेशन बिल्डिंग की बात करें बड़े लेवल पर, तो वहाँ पे भी ये चीज़ें हमें देखने को मिलती है कि बहुत हद तक एक जो पॉपुलेशन लर्नर्स की है वो काफ़ी पीछे जा रही है, नेशन बिल्डिंग में वो कंट्रीब्यूट नहीं कर पा रही है। तो ये इसलिए हो रहा है क्योंकि बच्चे जागरूक नहीं हैं, उन्हें सही Learning एटमॉस्फेयर नहीं दिया गया पहले, और इसीलिए वो कोप अप नहीं कर पाए, Learning गैप्स रह गए।
बिल्कुल, इसलिए ज़रूरी है कि शिक्षा के शुरुआती चरणों में इन चीज़ों को एड्रेस करते हुए एक शिक्षा व्यवस्था की ज़रूरत हो और शायद उसीलिए निपुण भारत आज हमारे सामने है।
और बिल्कुल करेक्ट, यस,
आ, अर्चना मैम, आ, अगर मैं इसकी इसकी पूरी इम्प्लीमेंटेशन की बात करूं, शिक्षा मंत्रालय कहा जा रहा है कि इसको पांच चरणों में इम्प्लीमेंट किया जा रहा है, राष्ट्र, राज्य, ज़िला, ब्लॉक और School लेवल तक। तो क्या है, किस तरीके से इसे मेंटेन किया जा रहा है? और इसे एक बहुत ही अच्छा उदाहरण फेडरलिज्म का भी कहा जा रहा है कि हम जानते हैं शिक्षा समवर्ती सूची का विषय है और किस तरीके से केंद्र और राज्य सरकारें मिलकर इसको इम्प्लीमेंट कर रही हैं। मैं जानना चाहूँगी मिनिस्ट्री ऑफ Education इस दिशा में किस तरीके से इसको इम्प्लीमेंट कर रहा है, क्या प्रोसेस है?
आ, तो इसमें पांच टीयर का स्ट्रक्चर है, जैसा कि आपने कहा, right up to the school level जाती हैं। सो, हमारा एक निपुण भारत मिशन है जिसकी जिसका एक मिशन डायरेक्टर है जो कि मैं हूँ।
हम्म।
उसके बाद में राज्य में एक मिशन डायरेक्टर है, फिर वो ज़िले स्तर पे जाता है, ब्लॉक स्तर, और फिर विद्यालयीन स्तर। विद्यालय के स्तर पे जाके जो एक्चुअल इम्प्लीमेंटेशन इसका है, हम लोग तो जो बाकी चार स्ट्रक्चर हैं वो मॉनिटरिंग कर सकते हैं और पॉलिसी बना सकते हैं, लेकिन जो एक्चुअल इम्प्लीमेंटेशन है वो School में होगा और उसको टीचर्स करेंगी। सो, टीचर्स हमारा कटिंग एज रिप्रेजेंटेटिव है निपुण भारत मिशन के लिए। तो एक और जो रिक्वायरमेंट है इसमें कि कम्युनिटी इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़रूरी है। तीन साल का बच्चा जब बहुत छोटा होता है और प्ले School में जाता है या आंगनवाड़ी में जाता है, उसको एक सपोर्ट की ज़रूरत होती है क्योंकि उसके पहले वो घर में है।
हम्म।
इनफैक्ट घर में वो किस तरह से क्या सीखे और वहीं से जो Learning शुरू होती है उसके लिए भी मैनुअल्स हैं और पेरेंट्स को उस पर ट्रेन किया जाता है। तो कम्युनिटी लेवल पे इसकी जागरूकता बढ़ाने के लिए, क्योंकि अभी ये मिशन को तीन ही साल हुए हैं और चूँकि नया एक नया एक एंट्री पॉइंट है ये तीन से छः साल का, तो इसमें काफ़ी चैलेंजेस थे कि ये जन जन तक पहुँचे ये बात।
हम्म। जी।
तो इसके लिए हम लोगों ने एक पिछले साल जो जी ट्वेंटी समिट हुआ था इंडिया में, उसमें एक मेन टॉपिक, एक चार थीम जो एजुकेशनल वर्किंग ग्रुप का था, उसमें से एक फाउंडेशनल लिटरेसी एंड न्यूमरेसी था, जिसकी वजह से जी ट्वेंटी की सारी कंट्रीज़ ने भी उसमें पार्टिसिपेट किया और हम लोगों ने उसमें एक मुहिम चलाई थी एक से पंद्रह जून 2023 में एक जन भागीदारी करके FLN के बारे में अवेयरनेस जनरेशन करना।
जी। जी।
सो मुझे बताते हुए बहुत गर्व महसूस होता है कि देश भर मिला के पंद्रह दिन में सवा पाँच करोड़ से भी अधिक स्टेक होल्डर्स ने उसमें पार्टिसिपेट किया, जिसमें छोटे बच्चे, उनके पेरेंट्स, टीचर्स, पंचायत के मेंबर्स, गांव के मेंबर्स, कम्युनिटी के मेंबर्स, सभी ने पार्टिसिपेट किया।
जी।
सो, हमारी आशा है कि ये लोगों तक पहुंच गया है निपुण भारत मिशन और लोग खुशी से स्वैच्छिक रूप से अपने बच्चों को आ, School में एडमिट करवाएंगे सही स्कूल्स में।
हम्म।
आ, इसके लिए मैं आपको एक विद्या प्रवेश प्रोग्राम के बारे में भी बताना चाहती हूँ जो निपुण भारत मिशन का आ, बहुत ही महत्वपूर्ण घटक है।
जी बिल्कुल।
आ, क्या होता है कि जब बच्चा कक्षा एक में आता है तो उसके आने की कई तरह की आ, उसके पहले की जर्नी होती है।
हम्म।
तो कुछ बच्चे आंगनवाड़ी से क्लास एक में आ रहे हैं, कुछ बच्चे आ, कहीं से नहीं आ रहे हैं, वो अपने घर में होते हैं और सीधे उनको एडमिट कराया जाता है School में छः साल की उम्र में।
जी।
और तीसरा कैटेगरी है जो प्राइवेट प्ले स्कूल्स या क्रेशेस, उनमें पढ़ के आ रहे हैं। तो जब बच्चा कक्षा एक में आता है तो उसको तीन अलग टाइप की Learning की कैटेगरीज में डाला जा सकता है, जिनके Learning लेवल्स अलग हैं। पर हम ये नहीं चाहते, हम चाहते हैं कि जब वो School की शुरुआत करे तो उसकी एक बेसिक Learning जो है वो सब बच्चों की समान हो, ताकि जब वो आगे कक्षाओं में बढ़ते हैं तो उनमें डिफरेंसेस ना आए इक्विटी की वजह से।
हम्म।
तो ये जो विद्या प्रवेश मॉड्यूल है एनसीईआरटी ने बनाया, बारह हफ्ते का, तीन महीने का मॉड्यूल है। जब बच्चा क्लास वन में एंटर करता है उस समय पे उसको अगेन जॉयफुल Learning से बिना स्ट्रेस दिए वो सब चीज़ें पढ़ाई जा जाती हैं जो कक्षा एक के बेस में है। जो कक्षा एक के लिए कि उसको गिनना आना चाहिए, उसको थोड़ा बहुत पहचानना आना चाहिए, कलर्स समझ आने चाहिए, शेप्स समझ में आने चाहिए, तो वो सब किया जाता है।
जी।
और ये जो है विद्या प्रवेश, अब तक दो साल में हम लोग करीब तीन करोड़ बच्चे विद्या प्रवेश से लाभान्वित हो चुके हैं और आठ लाख स्कूल्स में, जिसमें Primary स्कूल्स है, ये सभी में, सभी स्टेट्स में चलाया जा रहा है।
जी बिल्कुल।
अच्छा, यहाँ मैम जैसे मैम ने तो जो बहुत सारी टेक्निकल चीज़ें बताई हैं, जो हम लोग हैं जहाँ पर, जो हम लास्ट लेवल हैं जहाँ पर हमें चीज़ें इम्प्लीमेंट करनी है क्लासरूम में, जिस तरह से इस बार नेशनल Education पॉलिसी 2020 में टीचर ट्रेनिंग, कैपेसिटी बिल्डिंग और हैंड होल्डिंग हुई है, वो काफ़ी काबिल तारीफ़ है।
हाँ बताइए।
उसके लिए मैं मैम्स को बहुत thanks कहूँगी, पूरे सिस्टम को thanks कहूँगी कि इतने अच्छे ढंग से ट्रेन कर रहे हैं हम। और जो इवन रिसोर्स एलोकेशन भी जो हो रहा है उसकी भी प्रॉपर मैनेजमेंट है, जिस तरह से ये एलोकेट हो रहा है, चीज़ों को बहुत अच्छे ढंग से किया जा रहा है। उसके अलावा जो सबसे इम्पॉर्टेंट होता है, जो अक्सर फेल हो जाता है, मॉनिटरिंग एंड असेसमेंट फ्रेमवर्क इस बार बहुत रॉबस्ट बना है, जिसमें डेटा एनालिटिक्स भी हैं, ट्रैक हो रही है सब बच्चों की प्रोग्रेस।
बिल्कुल।
तो ये काफ़ी बहुत मैं कहूँगी कि कम गुंजाइश है लूप होल की, बहुत स्ट्रॉन्ग ढंग से ये पूरा स्ट्रक्चर्ड प्लान बनाया गया है और इम्प्लीमेंटेशन भी बहुत स्ट्रक्चर्ड है। That's the best part about this.
Mamta ji, आपने टीचर्स के स्किल डेवलपमेंट की बात की, यहाँ पर मैम ने भी इससे पहले जिक्र किया था टीचर्स पेडागॉजी और स्किल डेवलपमेंट के लिए। चूँकि आप इम्प्लीमेंटेशन लेवल पे हैं तो आपके टीचर्स को ये जो नई शिक्षा व्यवस्था है उसके हिसाब से कैसे ट्रेन किया जा रहा है, उसके लिए क्या प्रोग्राम्स हैं, आप लोग उसको किस तरीके से धरातल पर उतार रहे हैं?
देखिए, बहुत सारे प्रोग्राम्स हो रहे हैं और हर लेवल पर हो रहे हैं। मैम ने जैसा अभी बताया कि डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक या स्टेट लेवल ही नहीं, नेशनल लेवल ही नहीं, इवन School लेवल पे भी बहुत छोटे से बड़े प्रोग्राम्स चल रहे हैं। और जैसे अभी रिसेंटली अभी कुछ दिन पहले ही हमने एक रूपांतर का भी अभी एक शुरू हुआ है और अरबिंदो, श्री अरबिंदो एजेंसी कर रही है। बहुत खूबसूरत ढंग से बच्चों को टीचर्स को सेंसिटाइज किया जा रहा है, एक रिसोर्स तैयार किया जा रहा है ऐसे प्रोग्राम्स के लिए। उसके अलावा दीक्षा पोर्टल है, आप देखिए बहुत सारा मटेरियल इसमें है। समय समय पर बहुत सारे मटेरियल्स तैयार किए जा रहे हैं हमारे, जैसे कि मैं हमारे ऑर्गेनाइजेशन में या हम स्टेट लेवल पर देखें या डिस्ट्रिक्ट लेवल पर देखें, हर लेवल पर चीज़ों को तैयार किया जा रहा है और टीचर्स को ट्रेन किया जा रहा है। बहुत रियलिस्टिक वे में हैंड होल्डिंग हो रही है टीचर्स की। और इसके अलावा इवन टॉय पेडागॉजी हो या जादुई पिटारा हो या विद्या प्रवेश हो, उससे पहले भी टीचर्स को हैंड होल्डिंग की गई है, तब जाके इन टीचर्स ने बहुत अच्छे ढंग से इफेक्टिवली क्लासरूम में इसको यूज़ किया है। तो हर चीज़ की बहुत बारीकी से मुझे लगता है ऊपर लेवल पर ये चीज़ें देखी जा रही है, उसको हम यहाँ इम्प्लीमेंट कर पा रहे हैं।
मैम यहाँ आपसे भी समझना चाहेंगे कि मॉनिटरिंग और असेसमेंट, जैसे कि उन्होंने कहा, वो सबसे इम्पॉर्टेंट टूल हो जाता है कि हम किसी स्कीम को लॉन्च कर रहे हैं, वो इम्प्लीमेंट क्या सही तरीके से हो रही है, उस रूप में हो रही है, उसका आउटकम जो हम चाहते हैं, जो रिजल्ट चाहते हैं वो मिल रहा है। तो किस तरीके से मॉनिटरिंग का पूरा फ्रेमवर्क आप लोगों ने तैयार किया है?
सो uh, इसके लिए हमने एक एन बी एम पिट करके सेंट्रल गवर्नमेंट लेवल पे है, जिस जो निपुण भारत मिशन का मॉनिटरिंग टेम्पलेट है। उसमें हम लोग इस uh, uh, जो डेटा हम उसमें ले रहे हैं वो इस लेवल तक का है कि कितनी टीचर्स ट्रेन हो गई हैं, क्या टीचिंग Learning मटेरियल यूज़ हो रहा है, किस संख्या में हो रहा है, कितने बच्चे आ रहे हैं, और कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है, कौन कौन से सी एस ओज़ या एन जी ओज़ स्टेट गवर्नमेंट्स के साथ मिलके काम कर रहे हैं वो सभी इन्फॉर्मेशन।
जी।
उसके अलावा हम time to time national conferences में या रीजनल कॉन्फ्रेंसेस में बेस्ट प्रैक्टिसेस जो स्टेट्स फॉलो कर रहे हैं वो रखते हैं ताकि स्टेट्स एक दूसरे से भी सीख पाएँ।
हम्म।
भारत इतना विभिन्नताओं का देश है, इतनी डाइवर्सिटी है कि कोई भी एक फॉर्मूला पूरे देश पे नहीं चल सकता है। तो प्रोग्राम में काफ़ी फ्लेक्सिबिलिटी है कि स्टेट्स अपने हिसाब से, अपने लोकल कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से बच्चों को टीचिंग Learning करवाएं।
जी।
उसके अलावा जो आपने असेसमेंट कहा तो एक होलिस्टिक प्रोग्रेस कार्ड डिज़ाइन किया गया है जो बहुत ही रोबस्ट है और 360 असेसमेंट है। उसमें आ, बच्चे की पूरी पर्सनालिटी उसमें निकल के आती है कि उसके बच्चे के क्या स्किल्स हैं, उसको क्या और चाहिए, कहाँ पे वो कमज़ोर है, मोर इनपुट्स कहाँ लगेगा, वो सभी उसमें देखा जाता है। तो वो कक्षा एक और दो के लिए सब देश भर के सभी स्कूलों में भेज दिया गया है।
ममता जी, जो क्लासरूम प्रैक्टिसेस की बात होती है जो कि आप लोग इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, क्या आपको लगता है कि वहाँ पर कुछ और काम किए जाने की ज़रूरत है?
जैसे टीचर ट्रेनिंग की बात हो रही है, आ, हमने स्टार्ट किया 50 आवर्स का सीपीडी कंटिन्यूअस प्रोफेशनल डेवलपमेंट, हम चेक करते हैं कि क्या हो रहा है। अब उसको थोड़ा सा और स्ट्रक्चर्ड हमने किया है, उस किस तरह की क्या क्या चीज़ों की चीज़ें, क्या क्या ट्रेनिंग देने की आवश्यकता है, क्या बेसिक लाइन क्या होना चाहिए, टीचर्स को भी क्या फाउंडेशन उनकी किस तरह से हम एप्टीट्यूड डेवलप करें टीचर्स में, तो ये सारी चीज़ें हमने हैंड होल्डिंग के दौरान ली हुई है।
हम्म।
तो ये काफ़ी हद तक क्लासरूम प्रैक्टिसेस को जो एक हम पैराडाइम शिफ्ट कह रहे हैं NEP 2020 में हुआ है, उसको अपलिफ्ट कर रहा है।
हम्म। हम्म। ठीक है।
उसके अलावा असेसमेंट रिफॉर्म्स भी रेगुलर फीडबैक्स हो रहे हैं, इन एंड आउट बातें हो रही हैं, एक्सचेंज हो रहा है, हम मॉडिफाई कर रहे हैं, ये प्रोसेस जो है ये चल रहा है।
हम्म।
और I remember जब हम आ, पहले बात करते थे एकेडमिक ओरिएंटेड ही रिपोर्ट कार्ड्स जनरेट होते थे। अब मैम ने कहा जैसे 360 डिग्री हम आ, पूरा जो बच्चे का एक Holistic Development है उसको असेस कर रहे हैं, उसके बेसिस पे उसके प्रोग्रेस कार्ड कर रहे हैं और हम हाईलाइट कर रहे हैं उसके स्ट्रेंथ पे स्वॉट एनालिसिस करके।
हम्म।
तो ये सब चीज़ें क्या है, बच्चों को मोटिवेट भी करेगा, पेरेंट्स को भी मोटिवेट करेगा और बच्चों की अच्छाइयाँ दे के फिर पेरेंट्स भी और आते हैं स्कूल्स में, नहीं तो पेरेंट्स भी डिजेक्ट फील करते हैं, आना नहीं चाहते हैं। तो ये सारी जो एक एथिकल चीज़ें हैं जो पहले थी वो भी बहुत हद तक हम उसको आ, उसको कंट्रोल कर पाए हैं। और ECCE की तो बात हो ही गई है जो बहुत इंपॉर्टेंट है क्लासरूम प्रैक्टिसेस के लिए, क्योंकि आज के डेट में जब फर्स्ट क्लास के बच्चे को पढ़ाता है हमारा टीचर तो उसे पता होता है कि उससे पहले तीन साल बच्चा पढ़कर आया हुआ है। और उसके अलावा कस्टमाइज प्रैक्टिसेस हैं, पेडागॉजीज जो हमारे टीचर्स यूज़ कर रहे हैं। सो ये सारी चीज़ें हो रही हैं जिसकी वजह से इफ़ेक्टिवली हम मॉनिटर कर पा रहे हैं पूरे सिस्टम को।
बिल्कुल। अर्चना मैम, आखिरी सवाल आपसे है कि पिछले तीन सालों में इसकी जो उपलब्धियां हैं, अगर मैं कहूं कि पांच बड़ी उपलब्धियां, और वो कौन से ऐसे एरियाज़ हैं जहां पर अभी भी और ज़्यादा फोकस किए जाने की ज़रूरत है ताकि अगले सालों में जो निपुण भारत मिशन का टारगेट है उसे हम अचीव कर लें?
जो एक नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क बनना है फाउंडेशनल स्टेज के लिए वो बन चुका है और वो रिलीज़ हो गया था 20 फरवरी 2022 को। तो एक चैलेंज ये है कि वो नेशनल करिकुलम को आ, सभी टीचर्स तक और जो स्टेक होल्डर्स हैं और इम्प्लीमेंटर्स हैं उन तक पहुंचाना, और ताकि वो उसी हिसाब से अपना टीचिंग कर सकें। एक वो चैलेंज है और साथ में अचीवमेंट भी है। दूसरा है कि उसके बाद में कक्षा एक और दो के लिए नई पुस्तकें आ चुकी है जो जॉयफुल Learning जैसे कि मैंने बताया था उस पर आधारित है।
हम्म।
तो उसमें जैसे हिंदी वाली पुस्तक है उसका नाम है सारंगी, इंग्लिश की है मृदंग और गणित की है आनंदमयी गणित।
हम्म। जी।
तो ये पुस्तकें भी जा चुकी हैं स्कूल्स तक और उन पर पढ़ाई शुरू होगी। तो हम अगले दो तीन साल में इसमें काफ़ी अचीवमेंट एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तीसरा, जैसे कि विद्या प्रवेश मैंने बताया था, बहुत ही अच्छा चल रहा है और इनफैक्ट उसका मिड टर्म इवैल्यूएशन भी अभी चालू है, जिसमें हमने पाया है जो छः स्टेट्स में हो चुका है कि बच्चों में वाकई फ़र्क आ रहा है कि जब वो कक्षा एक में आए और तीन महीने के विद्या प्रवेश का इनपुट्स लेने के बाद में उनमें जो Learning में बदलाव आया है, सो वो निपुण भारत मिशन का एक बेस डालेगा। इसके अलावा टीचर्स कैपेसिटी बिल्डिंग जैसा कि मैडम ने बताया वो भी चल रहा है। निष्ठा एक प्रोग्राम है एनसीईआरटी का जो ऑनलाइन ट्रेनिंग का है, उसमें ऑलरेडी तेरह से चौदह लाख ईसीसीई टीचर्स ट्रेनिंग ले चुकी हैं। तो काम जारी है, ये तो चलता रहेगा। आ, मैं ये भी कहना चाहूँगी कि अक्षर और अंक ये दो आँखें और कान हैं जिससे एक बच्चा अपने परि परिवेश से नॉलेज ले सकता है और दुनिया को देखता है।
जी।
सो ये बहुत ज़रूरी है कि इसका आधार बहुत स्ट्रॉन्ग हो। पेरेंट्स से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि वो तीन साल के पहले बच्चे को किसी भी ऐसे फॉर्मल इंस्टीट्यूट में ना भेजें। उस समय बच्चे रेडी नहीं होते हैं आउटसाइड होम की नॉलेज गेन करने के लिए, तो वही शिक्षक है, पेरेंट्स ही शिक्षक हैं अप टू थ्री इयर्स। इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखा जाए। और आज आपने हमें बुलाया, इसके लिए मैं आपकी बहुत थैंकफुल हूँ क्योंकि आज एनिवर्सरी है तीसरी निपुण भारत मिशन की।
मैम, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया और हम आभारी हैं कि इतने अच्छे और अच्छे सब्जेक्ट पे हमने चर्चा की, लोगों को इसकी इम्पोर्टेंस के बारे में जानने, समझने और जागरूक होने का मौका मिला हमारे इस कार्यक्रम के माध्यम से। बहुत शुक्रिया आप दोनों का Sansad TV के स्टूडियो में आने के लिए। तो भारत विश्व का सबसे युवा देश है और हमारा वर्तमान और भविष्य दोनों इस देश के बच्चों और युवाओं पर निर्भर है, जिनके सशक्तिकरण का एकमात्र साधन गुणवत्तापूर्ण शिक्षा है। और NEP - 2020 और निपुण भारत मिशन जैसे कार्यक्रम इसमें मील का पत्थर साबित हो रहे हैं। इसी के साथ दीजिए इजाज़त, देखते रहिए Sansad TV. नमस्कार।